दोस्तो आज मैं आपको डू पोस्टेट से रिलेटेड जानकारी देने वाला हूँ दोस्तो अगर आप एक डू के पोस्टेट यूजर हो और आप अपना डेटा एंड मिनट किसी से सेर करना चाहते हैं आपके पास जाधा डेटा है आपके पास जाधा minute है आपका खतम नहीं होता है minute and data तो आप उस data and minutes को आप share कर सकते हो आपका कोई family member है या कोई दोस्त है उसके दोश्रूप अप इसको यूज कर सकते हो दोस्तो अगर आप मेरे चनल पर नए हैं तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करें और बेल बला बटन जरूर दबाएं ताकि मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ तो सबसे पहले आपको मिले और वीडियो को लाइक सेर करना ना भूलें इसको सेर करने के लिए डू आपको एक मल्टी सिम कार्ट्स का ओप्शन देता है इसकी डिटेल के लिए मैं आपको एक वेपसाइट बता रहा हूं एतिसलात-e-life.blogspot.com जाके आप गूगल में सर्च करें मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा आप वहाँ पे भी जाके डारेक्ट विजिट कर सकते हैं दोस्तो अगर हम डूग के multi sim cards की बात करें तो आप maximum 5 multi sim cards ले सकते हैं इसके लिए आपको हर sim card के लिए 25 देरम पे करना पड़ेगा दोस्तो इन 5 sim cards में आप data and minute का ही यूज़ कर सकते हैं आप इस number से सिर्फ call कर सकते हैं और data का उप्योग कर सकते हैं बट इसमें कोई आपको इस number पर incoming call नहीं आएगी क्योंकि जो incoming call है वो आपके only main number पर जाएगी दोस्तो आपको Google में चाना है वहाँ पर आपको type करना है एतिसलात e-life.blogspot आपको search करना है सबसे पहले जो website आपको दिख रही है आपको इस पर click करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक option आपको दिख रहा होगा do share data and minutes with multi sim cards तो आपको इसको open करना है और आपको यहाँ पर सारी detail मिल जाएगी दोस्तों अगर आपका by chance कभी a sim card खो जाता है तो आप इसको replace करा सकते हैं आप नया sim card ले सकते हैं बट इसके लिए आपको 40 देरम पे करना पड़े तो दोस्तों अगर इनफोर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरूर करें comment जरूर करें और अपने दोस्त प्राइब करना ना भूले थेंक्यू शुक्रिया धन्यवाद